स्वागत है साथियों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख लघु एवं कुटीर उद्योग। ये आप कोई भी अगर यूपी कमीशन का अगर एक क्वेश्चन पेपर उठा के देखें तो हर एग्ज़ाम में इसके एक या दो क्वेश्चन रहते ही रहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर यूपी में सबसे कोई इम्पोर्टेंट सेगमेंट है तो वो लघु एवं कटोर कुटीर उद्योग का ही है। इसीलिए इसको ध्यान से पढ़िएगा, पूरा पढ़िए। मैप के ज़रिए ही हम लोग स्टडी करेंगे और ताकि आपको ये अच्छे से याद हो पाए। जब ये पूरा मैप पर देख लेंगे तब इसका हम कंटेंट देखेंगे जो कि आपको हमेशा बुक में अवेलेबल रहता है। तो इस वीडियो को अगर आप एक दो बार देखते हैं तो उम्मीद करता हूँ कि आपको एक ज़िले की जो इमेज है कि पर्टिकुलर जो हमारा लघु उद्योग है या कुटीर उद्योग है वो किस ज़िले में स्थित है, वो आप इसको बहुत अच्छे से हल कर पाएंगे। ऐसे में पढ़ते समय आप यूपी का एक रफ मैप भी अपने पास रखें और जब उसको बाद में इंडिकेट करें तो टेबल को का जो स्क्रीनशॉट है इसे लेकर के आप यहाँ से इसको मार्क करें मैप पर और अपने माइंड में रिवाइज़ करें कि हमने उसको यूपी के नॉर्थ में देखा था, साउथ में, ईस्ट में, वेस्ट में, तो थोड़ा सा हमने इसको जूम इन करके लिया हुआ है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। पसंद आए तो लाइक करिएगा, पूरा वीडियो देखिए। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट में विज़िट करें, आपको जो यूपी के या करंट के हैं या फिर जो भी सब्जेक्ट हैं, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, सभी के लगभग 80% सिलेबस के जो आपके वीडियोज़ हैं वो अवेलेबल हैं और क्रम से हैं। कहीं से भी आपका टाइम वेस्ट करने की कोशिश नहीं की गई है। तो एक बार चैनल पे विज़िट करें, प्लेलिस्ट में विज़िट करें। आइए शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख लघु एवं कुटीर उद्योग। हम इस मैप से भी इसको जूम इन करके पढ़ सकते हैं, लेकिन मैंने इसको जूम करके ऑलरेडी रखा हुआ है ताकि आपकी जो क्लियरिटी है वो बनी रहे, विजिबिलिटी। अगर आपको देखने में दिक्कत हो रही है तो आप इसको अपने पिक्सल को तीन सौ बीस या चार सौ अस्सी पर सेलेक्ट करें ताकि आप उसको अच्छे से देख पाएँ और उसका स्क्रीनशॉट ले पाएँ। सबसे पहले साउथ से स्टार्ट करेंगे। कौन से इंपॉर्टेंट उद्योग हैं? झांसी का देखिए दिया हुआ है औषधि निर्माण। झांसी से याद रखेंगे औषधि निर्माण। इत्र और सुगंधित तेल जो है वो जौनपुर से संबंधित है, जबकि भदोही की कालीन फेमस है, यानी कि गलीचा निर्माण। तो हम लोग यहाँ दक्षिण में मेन इनको देखेंगे। अभी और देख लेते हैं थोड़ा सा मिर्ज़ापुर से जो लगा हुआ है, तो देखिए जो आपका मिर्ज़ापुर में है तीन प्रमुख हैं, दरी दरी, गलीचा, ऊनी वस्त्र उद्योग। वैसे गलीचा का ज़्यादातर भदोही ही पूछा जाता है, लेकिन एक बात आप ध्यान रखिएगा कि एक ज़िला केवल एक ही उद्योग नहीं होता। <clears throat> ये हो सकता है कि वो उसके लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट हो, बहुत फेमस हो वहाँ का, तो आपको कई उद्योग मिलेंगे, कई ज़िलों में मिलेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन में जैसा रहे आपको टिक करना है, थोड़ा सा ध्यान रखना है कि उस क्षेत्र में वो कौन-कौन सा है। तो भदोही में आपका है दरी निर्माण, गलीचा निर्माण, ऊनी वस्त्र उद्योग। और भदोही में हमने देखा गलीचा निर्माण। तो ये दोनों आपके हो गए। आइए वाराणसी देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वाराणसी में देखिए जरी व चिकन का काम, पीतल व कलई कलई बर्तन, लकड़ी के खिलौने व फर्नीचर, गलीचा निर्माण। तो देखिए ये तीनों ज़िले आपस में कनेक्टेड हैं, भदोही, मिर्ज़ापुर, वाराणसी। तो आप देखेंगे कि गलीचा लगभग आपका तीनों में है। गलीचा आपका भदोही में भी हो गया, वाराणसी में भी हो गया, मिर्ज़ापुर में। अब यहाँ पर जब आप मैप से देखते हैं तो आप जानते हैं जो जो व्यक्ति यहाँ रह रहा है उसका व्यापार आसपास के क्षेत्रों में भी होगा। इसका मतलब वो उद्योग आसपास फला फूला होगा तो आसपास के डिस्ट्रिक्ट से भी वो कनेक्टेड हो सकता है। ठीक है, तो ऐसे ही हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा मुबारकपुर में देखते हैं, हथकरघा और सूती वस्त्र उद्योग मुबारकपुर का कहाँ पर स्थित है, तो ये आजमगढ़ से संबंधित है। इसी प्रकार सहजनवा का जूट उद्योग जो है वो गोरखपुर से संबंधित है। हथकरघा हथकरघा एवं सूती वस्त्र उद्योग टांडा का अगर देखें तो वो आपका है अंबेडकर नगर से। आइए देखते हैं नॉर्थ में कौन कौन से हमारे हैं कुछ सेंट्रल यूपी से लेते हुए। तो हमने अंबेडकर नगर तक देख लिया था। आइए देखते हैं लखनऊ से संबंधित कौन से हैं। तो लखनऊ में देखिए इंपॉर्टेंट क्या क्या है। ज़्यादातर पूछा जाता है चिकनकारी का काम। तो देखिए वो लखनऊ का सबसे इम्पॉर्टेंट है चिकनकारी का काम, जरी व चिकन का काम। लेकिन इसके अलावा भी कौन से हैं, तो लकड़ी के खिलौने हैं, औषधि निर्माण है, टॉर्च निर्माण है, ये यहाँ से संबंधित। अभी जो ये शाहजहाँपुर है, देखिए यहाँ से क्या एक है लघु उद्योग, तो दरी निर्माण का यहाँ पर फेमस है। बरेली से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं। बरेली में देखिए कौन कौन से हैं, तो एक तो प्रमुख केंद्र है दिया सलाई उद्योग का, उसके बाद है बांस उद्योग, दरी निर्माण उद्योग, लकड़ी के फर्नीचर, बेंत की छड़ियाँ। ठीक है, आप सोच रहे होंगे कि मैं कंटेंट वाइज पढ़ता जा रहा है, ऐसे मुझे कैसे याद होगा। दोस्तों मैप के ज़रिए जब हम देखते हैं और बाद में ऑप्शन टिक करते हैं तो एक बार ज़रूर क्लिक करता है कि ऑप्शंस में ये वाला क्षेत्र तो उसमें नहीं था, तो काफ़ी हद तक आपके क्वेश्चन सही होने के चांसेस इससे बनते हैं। अगला देखते हैं, रामपुरिया चाकू तो बड़ा फेमस है, रामपुर का चाकू उद्योग इम्पॉर्टेंट है, ये तो आपका नहीं भूलेगा, नहीं गलत होगा। मुरादाबाद मैक्सिमम पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। यहाँ पर पीतल का काम होता है, पीतल और कलई बर्तन एवं नक्काशी का काम होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो अक्सर कर एग्जाम में पूछा गया है। बिजनौर में देख लेते हैं, तीन प्रमुख उद्योग हैं। देखिए एक नगीना का लकड़ी की नक्काशी है, एक धामपुर का हथकरघा सूती वस्त्र उद्योग है और एक नजीबाबाद का कंबल निर्माण। तो ये तीन प्रमुख हैं जो बिजनौर में स्थित हैं। सहारनपुर में आइए देखते हैं, लोहे का बाट, लकड़ी की नक्काशी। सहारनपुर देखिए लकड़ी की चीज़ों के लिए काफ़ी फेमस है। इसके साथ ही साथ दिया सलाई उद्योग का भी यहाँ निर्माण हुआ है, सिगरेट का, सिगरेट निर्माण का भी उद्योग है। तो हथकरघा सूती वस्त्र जो देवबंद का है वो भी सहारनपुर में है। तो एक यहाँ से आपका सेगमेंट बनता है सहारनपुर का।
पश्चिम में देखते हैं कौन कौन से प्रमुख लोक उद्योग लोक उद्योग हैं, जो लघु उद्योग हैं, उनको देखते हैं। हमने सहारनपुर देख लिया, उससे लगा हुआ देखिए मुजफ्फरनगर। मुजफ्फरनगर में दो प्रमुख है, एक है कंबल निर्माण और एक है कागज़ उद्योग। इसी प्रकार मेरठ में अगर देखें तो मेरठ में मेरठ में देखिए खेल का सामान के लिए अक्सर कर पूछा जाता है मेरठ को, तो ये थोड़ा सा इसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी हैं कौन कौन से, तो कैंची उद्योग है, खेल का सामान है, कागज़ उद्योग है, हथकरघा सूती वस्त्र है, दिया सलाई उद्योग है। आप देख रहे होंगे कि जो दिया सलाई उद्योग है वो आपका बरेली में भी मिला, दिया सलाई उद्योग आपका सहारनपुर में भी मिला, दिया सलाई में आपका मेरठ भी मिला। तो अब आप देखिए कि जो एक आपका क्षेत्र बन रहा है दिया सलाई से संबंधित तीन है, आप देख पाएंगे कि उत्तर पश्चिमी के जो हमारे यूपी के क्षेत्र हैं वो इसमें ज़्यादातर हैं। तो मैंने कहा था ना कि आपसे उनका जो व्यापार है वो आसपास के क्षेत्रों में होगा, तो इनमें से कोई भी ऑप्शन में आता है तो आप उसको टिक करने की कोशिश करेंगे। गाजियाबाद में देखते हैं, देखिए दिल्ली से लगे हुए सारे क्षेत्र हैं एनसीआर के, तो इनमें सिगरेट निर्माण, साबुन उद्योग, मोदी नगर का साबुन उद्योग और चीनी मिट्टी उद्योग। तो ये चीनी मिट्टी उद्योग और जो साबुन उद्योग है मोदी नगर का, ये इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखेंगे। अब बुलंदशहर में देखिए, बुलंदशहर का सबसे ज़्यादा बार पूछा जाने वाला है, खुर्जा नाम से भी पूछा जाता है। ये जो पॉटरी उद्योग है चीनी मिट्टी का, तो चीनी मिट्टी के बर्तन जो हैं बुलंदशहर खुर्जा से संबंधित हैं, ये तो एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। अलीगढ़िया ताला मुझे लगता है कि सबसे फेमस रहा है, तो ताला उद्योग कहाँ पर विकसित है? अलीगढ़ में। मथुरा में देखिए हाथ से बने हुए कागज़, ये इंपॉर्टेंट है, और पीतल की मूर्तियाँ, तांबे के बर्तन, ये मथुरा में फले फूले हैं। आगरा में देखिए, कई बार यहाँ से क्वेश्चंस पुटअप हुए हैं। आगरा में कौन-कौन से प्रमुख हैं, तो देखिए एक तो जरदोजी कला का यहाँ का इम्पोर्टेंट है, खेल का सामान, साबुन उद्योग, दरी निर्माण, गलीचा निर्माण, लोहे की बाट, मिट्टी के खिलौने। तो पश्चिमी यूपी आप देखेंगे तो छोटे-छोटे उद्योगों के मामले में काफ़ी समृद्ध है, तो यहाँ से कई क्वेश्चंस बनते हैं। अभी देखिए कांच की चूड़ियों के लिए कौन सा विश्वविख्यात है क्षेत्र, तो मुझे लगता है ये भी आप कतई गलत नहीं करेंगे, ये फिरोजाबाद का है, फिरोजाबाद से संबंधित है, कांच का उद्योग है, कांच की चूड़ियों के लिए विश्वविख्यात है। कन्नौज का इत्र तो सबसे ज़्यादा फेमस रहा है और न्यूज़ में भी काफ़ी रहा है, अभी हाल ही में चर्चा का विषय रहा। तो कन्नौज में इत्र और सुगंधित तेल जो है वो कन्नौज से संबंधित है। कानपुर नगर जो है कि हमारा औद्योगिक जिला है, यहाँ देखिए कौन कौन सा है, तो देखिए औषधि निर्माण जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, ऊनी वस्त्र उद्योग, इसके अलावा जूट और साबुन उद्योग भी यहाँ पर विकसित हुआ है। और जालौन में देखिए हाथ से बना हुआ कागज़ जो है जालौन का भी फेमस है, और हाथ से बना हुआ कागज़ जो है मथुरा का भी फेमस है। <clears throat> तो इनमें से जो ऑप्शन में आप इसको टिक करेंगे। तो हमने मैप पर देख लिया, आइए कंटेंट को देखते हैं और यहाँ से समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि वो कौन-कौन से ज़िले थे जहाँ पर ये उद्योग विकसित हुए।
दरी निर्माण हमने देखा वो किन किन जिलों में विकसित है, तो देखिए दरी निर्माण आपका पड़ जाता है सीतापुर, बरेली, आगरा, अलीगढ़, इटावा, मिर्जापुर, शाहजहाँपुर। मुझे लगता है कि ये एक पूरा कंटेंट है, इसका आप एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसको आप मिलाने की कोशिश करिएगा। इनमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है मैं थोड़ा उनको हाईलाइट कर दूं, बाकी आप सबको सर्च आउट करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि ऐसे कंटेंट पढ़ने के लिए तो आपको बुक्स में मिल जाएगा, जब आप मैप पे स्टडी करेंगे तो बहुत अच्छे से उसको आप पढ़ पाएंगे। तो देखिए आपको इसमें पढ़ना कौन सा है, एक तो दरी निर्माण का उद्योग सबसे इम्पॉर्टेंट है, गलीचा निर्माण उद्योग जो आपका भदोही, वाराणसी, मिर्जापुर में स्थित है। दिया सलाई उद्योग मैंने आपसे कहा था कि बरेली, सहारनपुर, मेरठ, ये प्रयागराज में है। इसके अलावा चीनी मिट्टी का बर्तन जो है वो खुर्जा बुलंदशहर का ये इंपॉर्टेंट है। औषधि निर्माण का देखिए कानपुर का फेमस है, झांसी, लखनऊ, सहारनपुर में भी विकसित है। इसी प्रकार अगर देखें तो हथकरघा सूती वस्त्र में कई हैं, मेरठ, देवबंद, धामपुर, सिकंदराबाद, टांडा, इनके नाम से भी कई कई बार पूछा था, मुबारकपुर। लकड़ी के फर्नीचर के लिए देखिए तो हाथरस, सहारनपुर, बरेली ये फेमस है। लकड़ी की नक्काशी बहुत बार पूछा गया है तो ये सहारनपुर से संबंधित है। लकड़ी के खिलौने के लिए देखिए कौन सा फेमस है तो लखनऊ और वाराणसी है। अगर लकड़ी का नक्काशी पूछा जाए तो सहारनपुर, अगर लकड़ी के खिलौने पूछा जाए तो लखनऊ और वाराणसी, लकड़ी के फर्नीचर पूछा जाए तो हाथरस, वाराणसी, सहारनपुर, बरेली में कोई भी आए। ठीक है। बेंत की छड़ियाँ देखिए, बेंत की छड़ियाँ बेंत बरेली, बेंत बरेली। खेल का सामान मैंने आपसे कहा था मेरठ का काफ़ी फेमस है, लेकिन आगरा भी ऑप्शन में रहता है, तो खेल का सामान आगरा और मेरठ का हो गया। पीतल सबसे ज़्यादा फेमस है देखिए आपका मुरादाबाद, ज़्यादातर यही ऑप्शन में रहता है, उसके अलावा भी कई हैं यहाँ पर ऑप्शन में दिए गए हैं। अब देखिए बर्तनों पर कलई के लिए मुरादाबाद और मिर्ज़ापुर, तो मैंने कहा था पीतल के बर्तन के साथ जो बर्तनों पर कलई नक्काशी मिलती है मुरादाबाद के क्षेत्रों में ज़्यादा मिलती है। पीतल के ताले सरौते देखिए ये अलीगढ़, हाथरस, मथुरा। अगर पीतल की मूर्तियाँ पूछा जाए तो वो मथुरा होगा, पीतल की मूर्तियाँ मथुरा, और अगर पीतल के बर्तन पूछा जाए तो वो मुरादाबाद। ठीक है। लोहे के बाट, लोहे के बाट सहारनपुर, आगरा। जरी और चिकन का काम तो सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें लखनऊ, साथ में वाराणसी भी ऑप्शन में आता है तो कर सकते हैं। हाथ से बने हुए कागज़ मैंने आपसे कहा कि देखिए मथुरा और कालपी जालौन दो इंपॉर्टेंट हैं, यही अक्सर को पूछे जाते हैं। इत्र का सबसे इंपॉर्टेंट है कन्नौज, ठीक है, और जौनपुर से भी संबंधित है। मिट्टी के खिलौने ये अक्सर कर पूछे गए हैं, आगरा और गोरखपुर से हैं। इसी प्रकार जो बिस्किट का उद्योग है वो मोदी नगर, आगरा, अलीगढ़ का है। तो हमने बहुत अच्छे से देखा कि लघु और कुटीर उद्योग जो हैं, देखिए ये हमें याद करने पड़ते हैं। जब आप एम सी क्यूज़ ज़्यादातर हल करते हैं तब आपको आपके माइंड में सेट होता है। तो इसके पढ़ने के तीन तरीके हैं, मैप पर देखें, कंटेंट को पढ़ें और एम सी क्यू हल करें। मैं एक एम सी क्यू और वन वर्ड टाइप के जो UP Special के हैं उनका भी एक वीडियो लेकर के आऊँगा जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं UP Special के अगले वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय।